राव साब, देश सोच रहा था कि तिरंगे के नाम पर सब एक जुट हो जाएंगे, राजनीती तो पांचों साल होती है, सालों साल होती है, 365 दिन होती है, एक पखवाला तिरंगे के नाम ही सही, कटुता भुला के सब एक जुट हो जाते, देश भर में मेसेज आता, लेकिन व आपने देहायत शाली में बहुती नरम शब्दों का इस्तेवाल किया तिरंगे पे बद्वेद होना तिरंगे का विरोध करना रास्ट्रद्रों के बराबर है आप जानते हैं कि इसकी इसकी शान जाने पाए जाए जान भले ही जाए कि गाना होता था जंडा उंचा रहे हमारा कितनी जोश भरते थे आजादी के पहले ताकत आती थी स्पूर्टी आती थी तब तो वो कॉंग्रेस पार्टी के जंडा थे चरके वाला अब तो चक्क होंके रास्ट द्वश हो गया है भारती गड़तंत्र की हिज़त का प्रश्ट से इस पर का अप्मान करना ये देशत द्रौह ही है और मानब तक द्रौह है ये नकारना है उस सारे स्वाधिनता से नानियों का जिनके लिए से माज़ाद हुए ये सोची है आप आप तो बहुत ही सब भी तरीके से बोल रहे थे मुझे थोड़ा आक्रोश भी आ रहा था अ जमाना करता है और पहुंच के लोग रोज करते हैं पार्टी पार्टी अलग लग ये का तरीका है इनको जंता कभी माहफ नहीं करेंगी और खासकर चिनाव की बद्दादा याद रखेंगे राश्रत धोजा किसे आप पांग क्या अचा मान एक शंट लिए अमता बाई यार आप तो वह भी आ गए अब तो आर्टी जन्ता पार्टी भी आगे तिरंगे पीशे अब कौन अलग है ऐसे वह तिरंगा जोड़के छोड़के जाना मैंने ख्यास से बहुत ही गंदी वूची मान सिकता है अंता भाई जे बोलगि ति रंगा छोड़कर लाना क्यों आपकी पार्टीओं के दफ्र है अलग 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 आपकी पार्धीओं के जंडे अलग है एक जंडा तो देशमें ऐसा रहना चाहिए जिसके नीचे सब खड़े होके गर्वों महसूस करें उसमें किंतु परंतु दो राय नहीं होनी चाहिए उपराष्ट पति तिरंगा यात्रा को जंडी दिखाते हैं उसमें भारत के मंत्री शामिल होते हैं भारत की संसत के सदस्त शामिल होते हैं कांग्रिस को उस पर आपत्ती हो जाती अधीर रंजन चोधरी बहुत उत्तेजी तवस्था में कहते हैं कि वह भाजपा का काम है कार्क्रम है उसमें क्यों जाएंगे यह उपराष्ट पति भाजपा का नहीं तिरंगा भाजपा का नहीं सुधा जी फिर जी अब करती हूं और राजपी पिश्टेशक मारे बिक्रम भाई बोल रहे थे ओची गंदी और उन्हें बहुत से स्वाटों का प्रयोक लिए कि राश्ट्र दो और यह इस पर लगता चाहिए किसी और देश में हो दें तो यह हो जाता को हो जाता इस तरह क बहुसी बादे उन्होंने की मैं भी आज और यह आँस ऑह कि आप शालीं तरीके से बादे कह रह थे और मैं भी बहुसी चालींता से स्वाट पौंगी डेश के तिरंगे पे मुझे तेश्वक्ती सा具 करने की जलिवरवथ नहीं है मेरा तिरंगा मेरे साथ मेरे भरवक्त रहता है मैं जब से पैदा हुई हूई हुए स्कूल गई हूँ तब से मैंने तिरंगे को फेराया है और तिरंगा आकर मैं अपने सुबस दिपी अगर ऐसे लगा हुआ है बस अंतर क्या है कि हम उस आजादी के अमरित महोट्सव में जिसने हमें अजादी दिल्वाने में अपना सब कुछ नेचावर कर दिया था उसके साथ लगाया है इसमें कहां से राश्डरोन कहां से देश प्रेम का अभाव कहां से वात कि तिरंगे को हम अगर उस यात्रा में शामिल नहीं होते हैं, तो हम तिरंगे से प्रेम नहीं करते हैं, हम राष्ट से प्रेम नहीं करते हैं, और जिसकी मात पिसंद्धार्स थी, जिसने कभी उसको लागो ही नहीं किया कभी फैराया ही नहीं, उस पे अपनी बड़ी बड़ी अपने आपको राष्ट्र प्रेमी बताने के लिए सरकार के द्वारा किसी यात्रा में अगर मैं शमनित ना हो पाऊं तो क्या मेरे फिराष्ट्रों का आप उलगा देंगे? क्या मेरे राष्ट्र प्रेमी को दिखाने के लिए मैं आपको पूरी बात करने में पूरी बात करने की जरूरत है क्या कि मूल प्रश्ण इतना है आप जिसको आप बार-बार कह रहे हैं इस पर टिपने करके फिर नीतेंद्रव जी के पास से लूगा कि किसी को कुछ साबित करने की जरूरत नहीं कि कोई यात्रा का अगर सरकार निकाल रही है आप उस पर मौन हो जाईए नहीं जा पाए कोई दिक्कत नहीं साबित करने की जरूरत नहीं को पुलिस थोड़ीन लगिए कि जाओ लेके ना फिर अधीर रंजन की तरीके से चिला चिला के उसके उस पर वो मत करिए वो फिर अप इसे चिला चिला के इसे मत करिए ये भाशा ठीक नहीं ये भाव ठीक नहीं ये करना भाजबा के साथ करिए आप भी कूदिये वो भी कूदे आप लावडर स्पीकर के आवास से चिलाए वो तोप के आवास से चिलाए चलेगा यहां तो तिरंगे का मसरा है यह क्यों चिला पर और gir द्रमाटिक धिततव है अबos Beyond.j.- और दूसरी और भात बहुत में आज मरूरख़ दिखंडक हैं उसको यह मोह फोर देना चाहिए कि हम आजादील है इत्था ठीक नहीं तथhigh तोर पर ठीक नहीं यह ऐता ही बात इसलिए वो छोड़ दीजिए वो विशे आप ये उसको भी अपने टोकरी में रखने की कोशिश मत करिए उस समय देश में जितने भी विशार थे जितने भी समूह थे वो सब जिस एक मंच पर थे आते थे उसका नाम कांग्रेश था इसलिए गांधी ने कहा था आप इसको डि इसलिए उसमें मत करिए उसमें सब लोग थे इसलिए इस बात का ख्याल रखिए नितन भाई बीजेपी के कृष्णमुन पांडे जी भी आगे उनका विश्वा अगा था नितन भाई मेरा सवाल हो ही एक तो हर आदमी ने कहा कि हम अपनी अलग दुकान खोल लेंगे मेरा मानना था तिरंगे पर तेरा से पंद्रह जो राष्ट्री ये कारिक्रम था ठिक उसमें ही सब लोग अपनी उर्जा लगाते तो कोई बुरी बात नहीं थी किसीन का हम चार को करेंगे इसलिए कि तेरा से पंद्रह बने टारीक मेच नहीं होनी चाहिए आपने का आप नव से करेंगे क्या जताना चाहते हैं मतलब इसके पीछे सेंस क्या है हम वो समझना चाह रहे हैं अगर तेरा से पंद्रह ही पुरा देश मना था समाजवाधी पार्टी भी बहूजन समाज केजरिवाल जी की पार्टी तो समस्या क्या आती है कि समस्या कहीं है भी नहीं है हर आदमी की आडियोलोजी उससे में आनी चाहिए हमारी जो तर्क है कि जो नौ अगर्स्ट अंग्वेजो भारत छोड़ो का नारा उनीस सो बैलिस में मात्मा गांदी के निस्ट्म दिया गया जी वह पखवारा हमने उस तर्क है हम नौ अगर्स्ट अंग्वेजो भारत छोड़ो का जो नारा दिया गया था उस तरीक पर आज जादी के अमड़त बहुस्तों को मनाने की हम लोग 15 अगर्स्ता किस कार्कम को करेंगे उसमें 13 तरीक भी उगी उसमें 14 तरीक भी उगी उस में भारती जंसा पार्टी आपिस क्या जटाना चाहिए है कि हम स्कूल के हेड़ बास्टर हो गए जो मेरा फत्वा आजाए उसी को बेदमाल लिए आप तो वो लोगों जब 1922 में अंग्रजी व भारत सोड़ो का नारा दिया गया था तो आपके जो पुरोदा थे स्यामा प साथ मुकरजी जी उस समय नहों में बाकाइदा इस कारिकम का विरूस किया था और मुस्लिम लिए के साथ बंगाल में आप तरकाश चला रहे थे और बाकाइदा अंग्रेज जवएनर को आपने पत्र लिख करके कहा था कि इस आंदोलन को सक्ती से कुचल देना चाहिए तो आप तो कभी उसके पच्चदर नहीं थे आजाजी की लिलाई की लेकिन फिर भी अगर आपके डारेक्शन पर सारा देश चलने के लिए कोई बात से थोड़ी ना होगा ठिरंगा सब के दिरों में है ठिक ठिक